MC Stan, एक कबवाली सिंगर से लेकर बिग बॉस सोला का विनर बनने तक का सफर आज हम आग को बताएंगे MC Stan की पूरी कहानी 12 फरवरी को MC Stan ने बिग बॉस की ट्रोफी लिफ्ट करके सभी को हैरान कर रख दिया था क्योंकि सभी ऐसा सोच रहे थे कि विनर के तौर पर सभी को देखने मिलेंगी प्रियंका चहर चौधरी लेकिन ऐसा हुआ नहीं रैपर को सल्मान खान ने बस्ती का हस्ती कर अड्रेस किया है और सभी ने उनके लिए चेर किया था बता दिया जाए कि MC स्टैंड को मिले हैं 31,80,000 रुपई कैश उसके साथ ही एक गाड़ी और बिग बॉस ट्रोफी पर बता दिया जाए कि ये सफर MC स्टैंड के लिए आसान नहीं था उन्होंने काफी ज़्यादा स्ट्रॉगल किया है आज वो जिस मुकाम पर है MC स्टैंड में कवाली तक सीखी है 12 साल की उमर में उन्होंने कवाली का रियास किया और उसे के साथ उन्हें इंट्रड्यूस किया गया हिप हॉप से उन्होंने बी बॉइंग की, डांसिंग की, बी बॉक्सिंग की और उसके बाद वो एक रैपर बन गये है MC Stan का बचपन slum areas में गुज़रा है और वहीं से उन्होंने अपनी education complete की है और education complete करने से पहले ही वो एक hip hop star बन गए थे उन्होंने six standard से rapping करना सीखा था और उसमें उन्होंने कई लोगों को diss भी किया है जैसे emmy wave बन टाए जिसके वज़े से उन्हें काफी ज्यादा hates भी मिले थे MC Stan के परिवार की बात की जाए तो उनके पता जी police department में policeman का काम करते थे और उनकी माता जी housewife है MC Stan की social media पर कितनी जादा fan following है इसे हमें आपको बताने की जरूरत नहीं है जब वो big boss में थे तो उनके कुछ 1 million followers थे लेकिन आज जब वो big boss के घर के बाहर आ गए हैं तो उनके followers list में शामल है 8.7 million followers MC Stan का हमीशा से ही controversy में नाता रहा है कई बार उनकी ex-girlfriend को लेकर तो कभी उनके dis battles की वजह से MC Stan hold करते हैं बहुत सारी expensive accessories को और उनके पास करीबन 1.5 करोड का diamond necklace है MC Stan को big boss के घर में कई सारी expensive चीज़े पहने भी देखा गया है Well, MC Stan तो अब big boss के घर के बहार आ गए हैं और trophy भी साथ ले आए हैं क्या आप खुश है MC Stan की जीत से अपनी रायर हमें comment section में जरूर बताएं और as your updates के लिए stay tuned to Telebytes